आप चाहती थी कि उकलाना से आपके भाई को टिकट मिले, नारनौंद से अजय चौधरी, ये लोग आपके करीबी माने जाते थे। अब जिसके जितने विधायक होंगे बाद में उसकी चलेगी सीएम पद के लिए, तो आपको पहले ही कट टू साइज कर दिया क्या हुड्डा साहब ने?
नहीं, आ, उकलाना से भाई नहीं, मैं खुद लड़ना चाहती थी और लोकसभा से पहले भी मैंने सार्वजनिक रूप से पब्लिक में मैंने कहा था कि मैं खुद चुनाव लड़ना चाहती हूँ विधानसभा का, लेकिन उससे पहले लोकसभा चुनाव आ गया और तब चुनाव लड़े, उसमें बहुत बढ़िया मार्जिन से लोगों ने जिताया, छत्तीस बिरादरी के लोगों ने जिताया। तो उसके बाद भी मेरी इच्छा थी कि मैं विधानसभा चुनाव लड़ूं, तो उकलाना क्योंकि मेरा गृह है, कांग्रेस के लिए वहाँ काम हुआ है, हमारे लोग हमेशा से छत्तीस बिरादरी, मैं फिर कह रही हूँ छत्तीस बिरादरी के लोग वहाँ पर सपोर्ट करते हैं और मेरी इच्छा थी, इससे मैं क्यों गुरेज करूँगी, सार्वजनिक रूप से मानती हूँ कि मैं उकलाना से लड़ना चाहती थी।
विधानसभा लड़ो जी, हम्म
और सिर्फ नारनौंद नहीं, और भी जगह, कई जगह हमें लगा था कि बेहतर कैंडिडेट्स हैं तो, लेकिन वो नहीं हुआ। नारनौंद की आप बात करें, उकलाना की, अब जिनको भी मिला है, लेकिन उनकी <laughs> प्रतिक्रिया भी आपने देखी कि नारनौंद में किस तरह की टिप्पणी की, क्या कुछ हुआ, तो साफ पता चलता है कि किस तरह के कैंडिडेट।
जी, आप सोनिया जी से भी मिली, क्यों नहीं लड़ने दिया आपको चुनाव विधानसभा?
सोनिया जी से कब मिली हूँ मैं?
आप कुछ महीनों पहले खबर आई थी कि आप मिली।
नहीं, महीनों पे वो तो हम मिलते रहते हैं, वो तो अलग बातें हैं।
हाँ, अच्छा, पर क्यों नहीं आपको चुनाव क्यों नहीं लड़ने दिया विधानसभा का?
हाँ। वो तो चलो पार्टी का फैसला है, अब उसमें तो अब मैं क्या कह सकती हूँ।
क्योंकि आप सीएम की दावेदार बन जाती,
देखो, दावेदारी तो अब कोई भी रख सकता है, ये हम सब मानते हैं कि हर पार्टी में होता है, कांग्रेस में भी है, और दावेदारी हर एक की हो सकती है, तो एक सीनियरिटी लेवल भी है, तो वो चीज़ें मैंने कही, शायद उसका खामियाजा भी भुगतना पड़ा।
उसकी वजह से आपको लगता है कि आपको डिनाई किया गया।
हो सकता है, हो सकता है कि कुछ लोगों को उससे कुछ डर बैठा।
और कुमारी शैलजा जी, आपको आपको भी लगता होगा कि मैं सीएम क्यों नहीं बन सकती, एक ही आदमी जो कि पहले भी कई बार रह चुका है वही क्यों, उसका ही दबदबा क्यों हरियाणा की पॉलिटिक्स में लगा? ये बात तो आपको कचोटती है ना।
इसमें मैं नहीं आता। See what is Selja? Selja ठीक है, नाम है, लेकिन शैलजा की एक जर्नी है, एक आ, आ, कुछ लोग हैं जैसे जो साथ लगे हुए हैं, और तीन पीढ़ी हमें भी हो गई यहाँ तक पहुँचने में, तो सिर्फ शैलजा की बात नहीं, लेकिन जैसा मैंने कहा, केवल अपने लिए नहीं होता, पूरे समुदाय के लिए एक नई सोच लाने के लिए और हरियाणा में एक अपना विजन लाने के लिए सबकी इच्छा हो सकती है, उसमें मेरी भी इच्छा थी, तो उसमें है भी, अभी भी मैं ये थोड़ा ही कहूँगी कि नहीं है, बिल्कुल इच्छा है। हाँ, और लेकिन मैं ये भी कहूँगी कि केवल शैलजा की इच्छा नहीं, ये एक स्टेट में व्यवस्था की बात होती है तो कई चीज़ें होती हैं। तो और मैं बार-बार कहा भी, तीन चार बार कह चुकी हूँ और शायद इंटरव्यू में और कई बार कहना पड़ेगा मुझे कि हम जो राजनीतिक जीवन या राजनीतिक रास्ता तय करते हैं तो उसमें बहुत से लोग साथ जुड़ते हैं। हम एक विचारधारा विद इन पार्टी भी कई चीज़ें होती हैं, वर्टिकल्स होते हैं, तो सबको लेके हम साथ चलते हैं। और लेकिन शैलजा की लड़ाई केवल अपने लिए नहीं है, शैलजा की लड़ाई छत्तीस बिरादरी के लिए है, शैलजा की लड़ाई एक जो जिसको वीकर सेक्शन बोलते हैं उसके लिए है। शैलजा और उस वीकर सेक्शन में केवल उस समुदाय की बात ना करें जिसमें मैं पैदा हुई हूँ, लेकिन जेंडर की भी बात करें आप और हम जहाँ बैठे हैं महिलाओं के लिए, महिलाओं का जब आधा हिस्सा है तो महिलाएं भी आगे बढ़ती हैं, तो हर तरह की बात है, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है। तो राजनीति में संघर्ष होता है अपने लिए और अपने साथियों के लिए और विचारों के लिए, तो वो तो चलता है, तो कब क्या बात हो वो अलग चीज़।
तो सिर्फ दलित समाज की नहीं, आपको लगता है कि महिला के तौर पर अगर देखें तो एक ही मुख्यमंत्री अभी पूरे देश में है, ममता बनर्जी, जो एक महिला मुख्यमंत्री, अब आतिशी दिल्ली की बनी है।
आतिशी अभी बनी है।
अब तीसरा मौका क्या आपको, हालांकि वहां पर तो उस पर मैं चर्चा करूंगी कि वो कितना काम संभालेंगी और कितना, मतलब क्योंकि उन्होंने खुद ही कहा है मैं भरत की तरह इस कुर्सी को रखना है, ये कुर्सी केजरीवाल जी की है, वो बात की बात है। लेकिन आपका मन कचोटता है कि एक महिला को, एक दलित समाज की महिला को, लगभग 20 से 21 फीसदी दलित वोटर्स हैं यहाँ पर, उनको कहीं पर साइडलाइन किया जा रहा है?
नहीं, मैं कहती हूँ कि ये तो एक चीज़ है, ये जैसा मैंने कहा दिस इज़ अ जर्नी, एक ये रास्ता है। तो ठीक है, एक चुनाव में अगर मुझे टिकट नहीं मिली तो उसका ये मतलब नहीं है कि मेरा वजूद ख़त्म हो गया है या हमारे लोगों की जो सोच है वो ख़त्म हो गई है, ऐसा नहीं है। अब ये संघर्ष है, संघर्ष जारी रहेगा, उसमें कौन सी बात है।
आपके इस मुद्दे को तमाम पार्टियां भुनाने की कोशिश कर रही हैं, मैं एक एक करके आऊंगी। सबसे पहले शुरुआत मायावती जी से करते हैं। उन्होंने कांग्रेस पार्टी पर सीधा हमला बोला है, छह ट्वीट्स किए हैं सिर्फ आपके लिए। ये पार्टियां अपने अच्छे दिनों में फिर इनको अधिकांशतः दरकिनार कर देती हैं, दलित नेताओं पर उनका यह है, तथा इनके स्थान पर फिर उन पदों पर जातिवादी लोगों को ही रखा जाता है, जैसा कि अभी हरियाणा प्रदेश में भी देखने के लिए मिल रहा है। वो कह रही हैं, ऐसे अपमानित हो रहे दलित नेताओं को अपने मसीहा बाबा साहब भीमराव अंबेडकर से प्रेरणा लेकर खुद ही ऐसी पार्टियों से अलग हो जाना चाहिए तथा तथा अपने समाज में फिर ऐसी पार्टियों से दूर रखने के लिए उन्हें भी आगे आना चाहिए। इस पर आपकी प्रतिक्रिया?
सबसे पहली बात, बाबा साहेब केवल दलितों के नेता नहीं थे, वो देश के नेता थे, केवल उनको दलितों के साथ सीमित नहीं कर सकते उनकी पर्सनालिटी को, क्योंकि सभी लोग, सभी समुदाय दादा साहब को मानते हैं जो हमारे संविधान के निर्माता रहे, मुख्य निर्माता रहे। तो केवल दलित उनको कहकर एक तरफ रखना ये घोर अन्याय है, मैं समझती हूँ। दूसरी बात देखो, राजनीति में हर एक पार्टी सोचती है कि हम कहाँ क्या करें, तो किस मुद्दे को पकड़ें दूसरी पार्टियों को। तो आज इनको लगता है कि इस मुद्दे पर वो बोल सकते हैं, तो चाहे बीएसपी हो चाहे कोई हो, वो इस मुद्दे को वो करने की कोशिश करते हैं। पर मैं कांग्रेस पार्टी की ओर से कह सकती हूँ कि कांग्रेस पार्टी में पूरा मान सम्मान होता है, ऐसी कोई बात नहीं, यहाँ तक हम पहुँचे हैं।
ऐसा लग रहा है दिल पे पत्थर रखकर आप बोल रही हैं ये बात।
नहीं, पत्थर रख के आज के दिन शैलजा जहाँ पहुँची है वो पत्थर रख कर तो पहुँची नहीं, हो सकता है औरों के दिल पर पत्थर पड़े हों <laughs> लेकिन मैंने, मैंने कभी इस रास्ते को, और मैं हमेशा कहती हूँ आपको, मैं बोलूँगी कि और साथियों को भी जो भी राजनीति में आते हैं कि ये मत समझिए कि आपकी राह आसान होगी। राजनीति संघर्ष है, कोई ये नाइन टू फाइव जॉब नहीं है, वरना सिक्योर जॉब चाहिए तो नाइन टू फाइव जॉब करो। ये तो संघर्ष है और इसमें आगे चलते रहना पड़ता है और अपना रास्ता बनाना होता है। मुझे गर्व इस बात का है, आपका भी धन्यवाद करती हूँ कि आपने पहचान की मेरी, कि आज हमारी पहचान बनी है, यहाँ तक पहुँचे हैं, तो ये भी कोई अपने आप में कोई छोटी बात नहीं है।
बल्कि हम तो आभार आपका देते हैं कुमारी शैलजा जी की ऐसी विवादों के बीच में ज़्यादातर लोग अपने घर में रहते हैं, पर आपने कहा कि हमने कमिट किया है तो हम ज़रूर आएंगे पंचायत में।